नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है चिराग गोठी, मेरे साथ हैं सुनील कुमार मौर्य, सीनियर जर्नलिस्ट। आज हम बात करते हैं एक ऐसे मुद्दे की जो बहुत इंपॉर्टेंट भी है और हम लोग उसको बहुत लाइटली भी लेते हैं। इसको इस सेंस में देखा जाए, हम लोग बहुत सारी चीज़ें google पर सर्च करते हैं। क्या आपको पता है कि कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिनको अगर आपने सर्च किया तो आपको जेल जाना पड़ सकता है, मुकदमा दर्ज हो सकता है, कानूनी कार्रवाई हो सकती है। तो वो कौन सी ऐसी चीज़ें हैं, वो कौन सी ऐसी आ, कुछ ऐसे पर्टिकुलर टॉपिक्स हैं जिनको सर्च करेंगे तो आप दिक्कत में आ सकते हैं? सुनील भाई बताएंगे। सुनील जी।
देखिए, google पे तो हम हर चीज़ सर्च करते हैं, हमें कोई भी जानकारी चाहिए तो हम सीधे google पे जाते हैं, सर्च कर लेते हैं। लेकिन कुछ ऐसी चीज़ें हैं, जैसे जो सबसे बड़ी चीज़ है जिस पे सबसे ज़्यादा लोगों को जानकारी और अवेयरनेस होनी चाहिए, वो है चाइल्ड पोर्नोग्राफी। चाइल्ड पोर्नोग्राफी से रिलेटेड कुछ भी अगर आप सर्च करते हैं तो मतलब तुरंत तो आपको कानूनी कार्रवाई नहीं हो पाएगी, मतलब जेल नहीं चले जाएंगे, लेकिन आप पुलिस के रडार पे ज़रूर आ जाते हैं। वो साइबर क्राइम का मामला होता है या आईटी एक्ट का होता है। मतलब पूरे इंडिया में चाइल्ड पोर्नोग्राफी बैन है, लेकिन आप यहाँ पे ध्यान रखें कि जो पोर्न है, पोर्न साइटें हैं, वो बैन तो हैं, लेकिन उसे देखना गुनाह नहीं है, मतलब कानून के दायरे में नहीं आता। लेकिन चाइल्ड पोर्नोग्राफी अगर आप google पे सर्च भी करते हैं और उससे रिलेटेड अगर आपके पास कोई वीडियो या फिर फोटो अगर आप उसे देखते हैं, थोड़ी देर तक अगर आप उस पर स्टे करते हैं या फिर उसे डाउनलोड करते हैं और फिर उसे किसी को सर्कुलेट कर देते हैं, अगर इतना सब कुछ अगर आपने कर लिया तो फिर आपको जेल जाना तय है, क्योंकि चाइल्ड पोर्नोग्राफी पे हमारे देश में बहुत ही सख्त कानून है और आपका जेल जाना बिल्कुल उसमें तय है। और ये सारी चीज़ें तुरंत google पे जैसे ही आप सर्च करते हैं वो सारी चीज़ें आपके रिकॉर्ड में तो रहती ही रहती हैं। और ख़ास तौर पे यूपी पुलिस, अभी आपने एक चर्चा सुनी होगी कुछ महीने पहले की बात है कि यूपी पुलिस से रिलेटेड बहुत सारी मीडिया में खबर आई थी कि पोर्न सर्च करते ही आपके पास एक मैसेज आ जाएगा और आप जेल चले जाएंगे। लेकिन उसमें थोड़ा सा करेक्शन यही था, केवल पोर्न सर्च करने पर नहीं है, चाइल्ड पोर्नोग्राफी पे है। तो चाइल्ड पोर्नोग्राफी से रिलेटेड वैसे भी नहीं सर्च करना चाहिए। वैसे भी हमारे देश में क्या पूरी दुनिया में जो डार्क नेट है, मतलब सोचिए कि जो हम इंटरनेट जिसको हम आप देखते हैं वो सिर्फ चार या पाँच परसेंट, मतलब कुछ परसेंट है, बाकी सब कुछ डार्क नेट पे अवेलेबल है। मतलब नाइन्टी परसेंट से ज़्यादा चीज़ें तो डार्क नेट पे चल रही हैं।
ये लोगों को ये भी समझाइए डार्क नेट होता क्या है? ये
डार्क नेट वही चीज़ है जो जो google पे हम लोग देखते हैं, बिल्कुल वो चीज़, मतलब डार्क नेट पे हर कोई नहीं जा सकता, उस पर जो मेंबर होता है वो मेंबर ही किसी मेंबर को जोड़ सकता है।
अंधेरे में जो चीज़ें हो रही है। हम्म।
मतलब ऐसा नहीं कि हम कुछ चीज़ें सर्च करते हुए हम डार्क नेट में चले जाएंगे, हम नहीं कर सकते। मान लीजिए सपोज चिराग गोठी डार्क नेट के मेंबर हैं, तो वो उसमें कुछ रूल्स एंड रेगुलेशन होते हैं, उसके जरिए ही आप सुनील मौर्य को उसमें आप जोड़ सकते हैं। तो बहुत ज़्यादा सारे जो जो साइबर एक्सपर्ट होते हैं या फिर जो साइबर क्राइम के जो अच्छे अच्छे पुलिस अधिकारी हैं, वो किसी दूसरे नाम से डार्कनेट में रहते हैं। और डार्कनेट में सबसे ज़्यादा जो हथियारों की खरीद फरोख्त होती है या फिर चाइल्ड पोर्नोग्राफी से रिलेटेड जो वीडियोज़ हैं, मतलब बहुत ड्रग्स हैं, ये सारी चीज़ें उसी पर चलती हैं। तो मतलब दुनिया का नाइन्टी परसेंट हिस्सा तो डार्कनेट पर जाता है जिसको हम देख नहीं पाते हैं। तो उसी तरह चाइल्ड पोर्नोग्राफी है बहुत ज़्यादा, तो भले ही वो चीज़ें मतलब आजकल बैन है नहीं है, लेकिन उसके बावजूद भी अभी आप देखेंगे तो जो टेलीग्राम है उस पर उस तरह की वीडियो सर्कुलेट होते हैं। वैसे कहने का मतलब कि अगर आपके पास व्हाट्सएप पे गलती से भी किसी ने कोई वीडियो इस तरह का डाल दिया, उसे अगर आपने सर्कुलेट कर दिया किसी को, मतलब आपने फॉरवर्ड कर दिया, तो ऐसा कभी नहीं करना चाहिए। अगर आप करते हैं तो रडार पे आ जाएंगे।
नहीं, लेकिन इसमें एक चीज़ और भी है सुनील भाई, फॉरवर्ड अगर मान लीजिए आपके पास कोई मैसेज आ रहा है, हमारे पास दोस्तों हज़ारों मैसेजेस आते हैं, हम लोग उसको फॉरवर्ड तो करते रहते हैं। अब उसमें आपकी इंटेंशन देखनी देखी जाएगी, और वो भी मुझे लगता है कि क्या ऐसा कोई मैकेनिज्म है किसी भी पुलिस के पास या साइबर पुलिस के पास जो google में जो भी सर्चिंग होती है, जो लोग सर्चिंग करते हैं, वो डाटा उनको मिलता है डेली?
बिल्कुल, देखिए जो हम कुछ भी सर्च करते हैं तो आप हमेशा देखते हैं कि अगर आप अभी एक गाड़ी सर्च करिए तो आपके फेसबुक पे, तमाम सोशल मीडिया पे हर जगह उसी तरह के ऐड आने लगते हैं।
हम्म
तो सोचिए कि जो हम कुछ सर्च करते हैं वो कुछ भी आपका बचा नहीं है, वो सारी चीज़ें मतलब सर्कुलेट हो रही हैं, सब कुछ google को पता है, google तुरंत उसको आगे बेच दे रहा है।
हम्म
मतलब एक तरीके से इसको ऐसे आप देसी भाषा में समझ सकते हैं।
हम्म बिजनेस कर रहा है।
हाँ, तो आपने एक चीज़ सर्च किया तो उसको पता चल गया, फेसबुक को भी, इंस्टाग्राम को भी, उधर उधर ऐड आने लगे। आप किसी वेबसाइट पर जाइए पर्टिकुलर, तो जो चीज़ आपने सर्च की होती है उस वेबसाइट का जो google ऐड होता है वही चीज़ें दिखती हैं। मतलब अगर अगर आप अभी, अभी आपने कोई शॉपिंग की है, आपने कोई जूते खरीदे तो उसी तरह के जूते, उसी तरह के ब्रांड के जूते आपको किसी वेबसाइट पे दिखने लगते हैं।
क्योंकि हमें अक्सर कई बार आपने देखा होगा लोग बोलते भी हैं कि आप यार ये जो फेसबुक पर आपके इसी तरह का कंटेंट क्यों आता है, क्योंकि आप सर्च करते हो।
हम्म। हाँ, क्यों आता है? जैसे आपको याद होगा कि एक बार रेलवे की वेबसाइट पे, आईआरसीटीसी जो वेबसाइट है, उस पर एक शख्स ने आ, उनको लिखा आईआरसीटीसी को कि आपकी वेबसाइट पे जो है एडल्ट मैसेज शो करते हैं, ठीक है ना, एडल्ट आप विज्ञापन चलाते हो।
हम्म।
तो उन्होंने आईआरसीटीसी ने बड़ा बढ़िया जवाब दिया था कि जो सर जो आप सर्च करते हैं ना google पे, वही चीज़ें आईआरसीटीसी पे google एड्स में आती है, तो आप पहले आप अपना हिस्ट्री डिलीट करिए। तो उनकी ही पोल खुल गई थी, समझे ना।
हम्म, हम्म,
तो ये सारी चीज़ें हैं।
तो मतलब कुल मिलाकर अगर आप google पर सर्च कर रहे हैं तो एक तरह से ये आप मानकर चलिए कि आपकी सारी पोल खुल रही है, सारा डाटा वो बना रहा है, और वो डाटा अगर पुलिस मांगेगी तो फंस सकते हैं।
बिल्कुल सब कुछ खुल रही है। हम्म। नहीं, पुलिस डाटा नहीं, देखिए चाइल्ड पोर्नोग्राफी जो है इसमें साफ साफ है कि आपके पास फिल्टर लगे हुए हैं, पुलिस ने ऑलरेडी दे रखे हैं, google सभी जितने भी जो सर्च इंजन है, ठीक है। तो आप जब सर्च करते हैं तो फिल्टर में वो चीज़ें आ जाती हैं। लेकिन वही है कि जैसे आपने सर्च किया चाइल्ड पोर्नोग्राफी, उससे रिलेटेड जो वीडियो आपने वीडियो भी डाउनलोड कर लिया, उससे रिलेटेड जो फोटो है वो आपने डाउनलोड कर लिया, वो सारी चीज़ें आ रही हैं।
नहीं, लेकिन अगर मान लीजिए एक एक नॉर्मल इसमें सवाल ये उठता है कि जब इस तरह की सिचुएशन आती है तो या तो खुद ही वेबसाइट उसको बैन कर दे या बंद कर दे ताकि हम उस तक आगे तक पहुंच ही नहीं पाए।
देखिए नहीं, देखिए बैन तो ऑलरेडी है, लेकिन बहुत सारी वेबसाइट्स ऐसी हैं कि उसमें थोड़ा थोड़ा चेंजेस करके वो वेबसाइट अब दूसरे सर्वर से दूसरे सर्वर से करके चला रही हैं।
हम्म
इंडिया में पोर्न वेबसाइट्स भी बैन है, लेकिन अभी भी सैकड़ों वेबसाइट्स हैं जो चल रही हैं, तमाम बैन होने के बाद भी चल रही हैं।
हम्म
तो थोड़ा थोड़ा चेंजेस करके वो चलाते रहते हैं। सवाल वो नहीं है कि वो चला रहे हैं, सवाल ये है कि अगर जब हम वो चीज़ करेंगे, बैन तो होती रहती है, लेकिन अगर हमने वो यूज किया, हमने देखा या फिर हमने सर्कुलेट किया, तो हमें अब जैसे यही है चाइल्ड पोर्नोग्राफी, तो इसमें पाँच से सात साल की जेल होती है।
हम्म
I T act जो सिक्सटी सेवन है उसमें कार्रवाई होती है, और सिक्सटी सेवन बी भी है, तमाम उसे धाराएँ, उसमें धाराओं पे नहीं जाना है, मतलब बस ये समझ लीजिए कि उसमें ये है।
हम्म
फिर दूसरी चीज़ जो आती है कि google पे अगर आप बम बनाना अगर आप सर्च करते हैं कि बम कैसे बनाएँ, फिर कैसे क्या करें, तो उसमें भी सर्च करते हैं तो आप पे कार्रवाई हो सकती है। लेकिन अब वही है कि बम बनाने का मतलब आपने पढ़ तो लिया, लेकिन फिर आपने पता चला आपने उसको एग्जीक्यूट भी कर दिया, कुछ बना लिया और कहीं पे कर लिया और वो चीज़ें पकड़ी गई, तो फिर आप पे IT act की धारा भी लग जाएगी। ये चीज़ है,
नहीं, IT act इसमें कैसे कनेक्ट हो जाएगा?
क्योंकि Google पे आपने सर्च किया, आपने पढ़ा है उस चीज़ के बारे में, तो उससे आपको जानकारी मिली,
ओके। और अ, बम बनाने वाला मतलब अगर एग्जीक्यूट कर दिया तो देशद्रोह तक लग सकता है फिर, अनलॉफुल जिसमें एक्सप्लोसिव एक्ट्स बोलते हैं वो लग जाएगा।
देशद्रोह तक लग जाएगा। इसमें जो ऊपा, हाँ बिल्कुल, उसमें 120 बीस साजिश IT act, तो मतलब एक धारा और जुड़ जाएगी आपकी।
लेकिन क्या आपको लगता है सुनील भाई, पुलिस इतनी इतनी ज़्यादा उनके पास समय है या इतना काम का कम लोड है पुलिस के पास कि वो सारा ये देखते रहते हैं? साइबर विंग में भी एक लिमिटेड ऑफिसर्स होते हैं और साइबर विंग के जितने मैं अधिकारियों को जानता हूँ वो लोग उन्हीं कंप्लेंट्स पर कार्रवाई करते हैं जो कंप्लेंट उनके पास आती है। वो कोई फालतू की इस तरह की सर्च इंजन और ये करना इतना उनके पास ना तो मैकेनिज्म इतना बड़ा और ना वो करते हैं।
बिल्कुल आपकी बात सही है, क्योंकि आप ये सोचिए कि जितनी एफआईआर होती है उनमें तो काम नहीं कर पाते, तो इसमें कैसे करेंगे। बात बिल्कुल आपकी सही है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि हम किसी चीज़ का नाजायज़ फ़ायदा उठाएँ, ठीक है।
सिंपल सी। हम्म। हम्म, ये भी है।
तो दूसरे दूसरा पहलू आप देखिए, और मान लीजिए अगर आपने वो सर्च किया और मान लीजिए आपने आज सर्च किया, सपोज that आज जो तारीख है आपकी 16 मई, हमने आज चार बजे मान लीजिए बम बनाना कैसे सर्च किया, हमने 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 सर्च किया और कि, मतलब आपकी किस्मत ख़राब हो या कुछ ऐसा हो कि चार बज के दस मिनट पे कहीं बम फट जाए, और वो भी आपके एरिया में जहाँ आपने सर्च किया है, तो फिर आप रडार पे आएंगे कि नहीं कि भाई आपने सर्च किया था उस समय ऐसा क्या हुआ था कि आपने, तो आप एटलीस्ट रडार पे तो आएंगे ना, उसमें तो Google की सारी डिटेल निकाली जाएगी, तो आप आएंगे ना, तो ये भी सारी चीज़ें फिर आपको पकड़ा जाएगा, फिर पूछताछ होगी, उसमें आप भले आप जजमेंट देंगे कि नहीं नहीं मैंने तो इस वजह से मैंने पढ़ाई के लिए किया है, तो कम से कम रडार पे तो आए ना।
हम्म। अच्छा, तो फंस हाँ हाँ हाँ। हम्म हम्म हम्म।
तो कहने का मतलब कुल मिला के हाँ, चीज़ें आपको नॉलेज से चीज़ें चाहिए आप कर लीजिए, जानकारी चाहिए कर लीजिए।
तो मतलब नहीं देखना कुल मिलाकर।
उसी तरह से गर्भपात का है, ठीक ना, कि अब गर्भपात करने के लिए क्या करें, कौन सी दवा खाएं, क्या करें, ये भी कानूनी जुर्म है।
हम्म
अब वही है कि केवल आपने सर्च किया तो आप नहीं जेल चले जाएंगे, लेकिन उससे रिलेटेड मान लें कि कुछ आपको नुकसान हो गया, किसी को आपने दवा दे दी, कुछ उससे नुकसान हो गया, फिर वो पुलिस केस बन गया, तो वो सारी चीज़ें फिर आपका सर्च इंजन आएगा Google, फिर उसमें जब ये चीज़ें डिटेल आएंगी तो फिर आपके खिलाफ कार्रवाई होगी। तो कहने का मतलब डायरेक्ट सर्च करने पे तो नहीं हो जाएगा कि तुरंत पुलिस खाली बैठी है जी नहीं आपने सर्च किया चलो जेल, ऐसा नहीं होगा। लेकिन इसके जो आप सर्कमस्टांसेस देखिए कि कैसे चीज़ें हो रही है।
हम्म हम्म हम्म
बम वाला है, आपका सवाल बढ़िया था कि तुरंत सर्च किया कैसे, इतना पुलिस क्या खाली बैठी है, लेकिन उसी समय अगर कोई बड़ा हादसा हो जाए तो क्या करेंगे आप, रडार पे तो आएंगे ना।
हम्म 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 हम्म।
इसी तरह से होते हैं।
नहीं, इसमें जो अ, जैसे अब नॉर्मली हम लोग सर्च तो करते हैं, सारी चीज़ें सर्च करते हैं, जैसे सुनील भाई खुद भी बता रहे हैं कि अगर उस समय परिस्थिति ऐसी हुई तो फिर आप रडार पर आ सकते हैं। लेकिन सवाल ये उठता है जो इसमें एक नॉर्मल हर कोई बंदे की क्यूरियोसिटी होती है, मतलब मैंने कई ऐसे भी लोग देखे जिनकी जो ज़बरदस्ती सर्च करते हैं उल जलूल चीज़ें, तो ऐसे में अगर वो सर्च भी कर रहे हैं फॉर एग्जांपल कि बम, इसमें ये बताइए कि सर्चिंग इंजन जो है वो आपको वीडियोस तक भी ले जाता है, आपको फोटोग्राफ्स भी दिखा देता है, आपको न्यूज़ भी उससे रिलेटेड दिखा देता है, सारी इन्फॉर्मेशन भी प्रोवाइड कर देता है।
हम्म।
तो जब खुद ही उन्होंने सारा एक्सेस दे रखा है और चीज़ें मान लीजिए नहीं भी हो रही है, इम्प्लीमेंट नहीं हो रही है, तो फिर तो देखा जा सकता है? क्योंकि मेरी एक एडवोकेट से बात हुई, उनका ये कहना था कि ये सब चीज़ें तब तक ठीक हैं जब तक आपने एग्जीक्यूट नहीं किया।
देखिए वही नहीं एग्जैक्टली वो बात बिल्कुल आपकी सही है कि एग्जीक्यूट नहीं किया, लेकिन वही है कि अब मान लीजिए कि किसी का घर दरवाज़ा खुला हुआ है तो हम कहेंगे नहीं हमें तो चोरी करना ही है, तो ये कोई मतलब नहीं हुआ कि आप दरवाज़ा खुला है तो आप चोरी कर ही डालिए, ठीक है।
हाँ। हम्म। हम्म। हम्म, हम्म। ओके।
आपको जानकारी भी होनी चाहिए।
हम्म, हम्म।
अब वही है कि हम ट्रैफिक में जा रहे हैं, अगर हमें जानकारी नहीं तो हमारा चालान कट जाता है, लेकिन अगर हमें जानकारी है कि नहीं नहीं हमारे पास अगर फ़ोटो कॉपी भी है किसी गाड़ी के डॉक्यूमेंट्स है, आरसी की फ़ोटो कॉपी, अगर आपको नॉलेज है कि नहीं नहीं पुलिस को हम ये भी दिखाएंगे तो हम बच सकते हैं, बाद में हम ओरिजिनल पंद्रह दिन के अंदर भी दिखा सकते हैं।
हम्म, हम्म।
अगर ऐसा कोई कोई क्राइम अगर हो गया तो ये कानून है कि आप फोटो कॉपी दिखा के बच सकते हैं, पंद्रह दिन के अंदर आप दिखा सकते हैं ओरिजिनल डॉक्यूमेंट।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
लेकिन जब आपको पता ही नहीं है तो आप क्या करेंगे? तो उसी तरह से ये चीज़ आपको जानकारी होनी चाहिए कि अगर ऐसा करते हैं तो हमें कानूनन कार्रवाई हो सकती है, तो इसलिए हम बचें उस चीज़ का अगर ज़रूरत नहीं है तो।
बिल्कुल। तो व्यूअर्स, ये हमने इसलिए वीडियो बनाई क्योंकि हम ये चाह रहे थे आपको बताना ये बात कि आ, सर्च इंजन में हर चीज़ सर्च करने की कोई आवश्यकता नहीं है जब तक आपका कोई उससे मतलब नहीं हो। आ, आप अपने जो भी बाकी सर्च कीजिए, लेकिन ये तीन जो टॉपिक सुनील जी ने बताए हैं इन पर थोड़ा सा आप अवेयर रहिए, क्योंकि ये हो सकता है आपको ट्रबल में डाल दे और इसका कोई मतलब भी नहीं है जानने का कि आप बम कैसे बनाएं, इससे कोई आगे कोई आपका सब्जेक्ट भी नहीं है और काइंड ऑफ।
हम्म बिल्कुल।
तो ये वीडियो आपको कैसी लगी दोस्तों ज़रूर बताइएगा। धन्यवाद।
Thank you.